हेलो फ्रेंड्स, देखिए K V S T G T W E जिसको आप वर्क एक्सपीरियंस भी बोलते हैं, उसके प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आपके सामने है जो कि 2018 में पूछा गया पेपर है। ठीक है, ये मैंने पेपर लगा रखा है, उसके बाद मैं यहाँ पे जूम करके आपको दिखा भी देता हूँ कि यहाँ पे क्वेश्चन का लेवल कैसा था। और आज हम इस वीडियो में इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। तो जो पहला हमारा सीरीज होगा उसमें हम लोग पार्ट वन और पार्ट टू को सॉल्व करेंगे। ठीक है, कई पार्ट में डिवाइड था, जिसमें से आज हम इंग्लिश और हिंदी को देखेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए सीधा स्टार्ट करते हैं। ठीक है, बाकी सारी चीज़ें बाद में होती रहेंगी। यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन आपके इंग्लिश वाले सेक्शन का है वो ये है कि एक वर्ड आपको दिया गया है स्टॉप गैप, उसको आपको बताना है कि इसका मीनिंग क्या होगा, बेस्ट एक्सप्रेशन इसका क्या होगा। तो स्टॉप गैप का क्या मतलब होता है? देखिए स्टॉप गैप का मतलब होता है something intended for temporary use, ऐसा कुछ जिसको हम लोग टेम्प्रेरी यूज के लिए uh, रखते हैं uh, या फिर यूज करते हैं। फॉर एग्जांपल यदि मैं आपको बताऊं तो जैसे सपोज कीजिए कि एक फैमिली है, बाहर से आई हुई है, तो अभी फ़िलहाल में आ, अपने स्टॉप गैप के लिए हॉस्टल का यूज़ कर रही है, मतलब टेम्प्रेरी यूज के लिए, जब तक कि उसको एक घर नहीं मिल जाता, अपना घर नहीं बना लेती, तब तक वो हॉस्टल में रह रही है, तो उसको एक स्टॉप गैप की तरह यूज़ करिए। तो स्टॉप गैप का मतलब होता है something intended for temporary use. तो फोर्थ ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। देखिए आप ऑप्शंस यहाँ पे जो टिक किया गया है ये पेन से, उस पर मत जाइएगा, ठीक है, क्योंकि हो सकता है गलत हो, जिसने जिसका ये पेपर है उसने ये सॉल्व किया है। मैं आपको सब कुछ सर्च वर्च वगैरह करके ही बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए इंग्लिश वाला पार्ट मेरा सही बताऊँ तो उतना अच्छा नहीं है, बस मैं आपको यहाँ पे लेवल बता रहा हूँ कि कैसा है। आ, तो आप बस इसका लेवल देखते जाइए, मैं आपको टेक्निकल और रीजनिंग एप्टीट्यूड ये अच्छे से डील करने वाला हूँ। तो अब यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन क्या है? दूसरा क्वेश्चन है अगेन कि टॉल टेल एक वर्ड है, उसका आपको मतलब बताना है। देखिए टॉल टेल का मतलब क्या होता है? टॉल टेल का मतलब होता है भौकाल, आपने एक सुना होगा वर्ड जो कि फेमस है, काफ़ी सारे लोग जानते भी हो, गांव देहात में तो बिल्कुल फेमस है कि भौकाल है भैया इनका। ठीक है, कोई चीज़ आप फिर बताते भी हैं तो उसको नहीं कहते हैं कि सुनने में तो बहुत ही अच्छा लगता है लेकिन विश्वास करना मुश्किल होता है। तो देखिए तीसरा ऑप्शन ऐसा मिलता जुलता है कि an account that is fanciful and difficult to believe, लेकिन बिलीव करने में बहुत ही क्या हो, डिफ़िकल्ट हो। आ, सुनने में तो बहुत ही फैंसीफुल लगेगा आपको, लेकिन बिलीव बिलीव करना उस पर थोड़ा सा मुश्किल है। तो तीसरा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ठीक है, तीसरा वाला, दूसरा वाला गलत है। अब यदि हम लोग आगे बढ़ जाएं अपने थर्ड क्वेश्चन पे, तो थर्ड क्वेश्चन हमारा है कि अपोजिट हमको बताना है। यहाँ पे एक वर्ड लिखा गया है, ठीक है, ब्लैंक, ब्लैंक का अपोजिट क्या हो जाएगा? तो ब्लैंक का मतलब होता है खाली। तो इन चारों ऑप्शंस में आप देखोगे तो फुल इसका जो है वो सही आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से चौथा क्वेश्चन आपके सामने है कि soon the sun has set, यहाँ पे जो अंडरलाइन है हैज सेट, उसको हम लोग को बताना है कि यहाँ पे कौन सा वर्ड फील करे जिससे ये इंप्रूव हो जाए वर्ड। हैज सेट यहाँ पे ठीक नहीं है ऐसा बोला गया है। तो soon the sun has set, जल्द ही सूरज अस्त, यहाँ पे लिखा गया है हैज सेट का मतलब कि जल्द ही सूरज अस्त हो गया।
तो सूरज तो अपने टाइम पे ही अस्त होता है, ठीक है, लेकिन आपने कभी सुना होगा कि जैसे बोला जाता है कि भाई जल्दी का ये काम कर लो, जल्द ही सूरज अस्त हो जाएगा विंटर वगैरह के सीजन में, तो जल्द ही सूरज अस्त हो जाएगा, इसका सही होगा। इसका मतलब कि soon the sun will set, ठीक है, चौथा ऑप्शन जो है इसका वो सही हो जाना चाहिए, ना कि तीसरा, ठीक है। अगर अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे चले, पांचवें क्वेश्चन पे, she lived at the middle of a great wood, वह रहती है at the middle of a great wood नहीं, in the middle of a great wood, वह बीच में रहती है, ठीक है, बीच में, ग्रेट वुड के बीच में रहती है, ऐसा नहीं कि एट द मिडिल ऑफ, तो इन द इसका मिडिल ऑफ ये क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा तीसरा वाला, सॉरी दूसरा वाला। अब यदि हम लोग अगले क्वेश्चन पे चलें तो छठा क्वेश्चन हमारे सामने है। यहाँ पे भी हमको जो अंडरलाइन वर्ड है उसका मीनिंग बताना है, आ, क्या होगा। तो यहाँ पे लिखा है he warned against making hasty decisions. Hasty decisions का मतलब होता है एक्चुअली कि जल्दबाजी में लिया गया, मतलब जिसको हम लोग क्विक बोलते हैं, ठीक है, क्विक डिसीजन। तो इसका जो देखोगे आप इन ऑप्शंस में से, तो दूसरा जो ऑप्शन है something that is done in a hurry, hurry मतलब भी क्या होता है, जल्दबाजी में, ठीक है, क्विक। तो दूसरा वाला ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ऐसे ही सातवां क्वेश्चन हमारे सामने है, make the grade. Make the grade का क्या मतलब होता है, तो मेक the grade का मतलब कि एक ऐसा आ, अपना पोजीशन बना लेना, या फिर कह सकते हो कि आ, जैसे कि हम बोलें कि to reach the expected standard, मतलब एक अच्छे स्टैंडर्ड पे पहुंचना। तो चौथा ऑप्शन यदि आप देखोगे तो to perform well enough to succeed in something, मतलब वेल एनफ अपने परफॉर्म करना, uh, किस चीज़ के लिए, कुछ सक्सीड करने के लिए, वेल एनफ आपने अगर परफॉर्म किया है उसको हम लोग बोलते हैं कि आपने मेक द ग्रेड कर लिया, ठीक है, मेक द ग्रेड. ऐसे ही अब हम आगे यदि बढ़ जाएं अपने आठवें क्वेश्चन पे, तो देख सकते हो कि आप लेवल कैसा यहाँ पे है क्वेश्चंस का, कुछ कुछ चीज़ें अच्छी मतलब टफ भी हैं और कुछ इजी भी हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है कि आपको वन टू थ्री फोर करके वर्ड सेंटेंस लिखे गए हैं, उनमें से आपको बताना है कि कौन सा ऐसा वर्ड है जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं, रॉन्ग बोल सकते हैं, या हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। तो यहाँ पे पहला पार्ट जो है, he was taken to the hospital where he was pronounced dead in arrival. इसका मतलब हो गया कि he was taken to hospital, to the hospital, इसका मतलब कि उसे अस्पताल ले जाया गया, where he was pronounced dead, जहाँ पे उसे मृत घोषित कर दिया गया। इन अराइवल, इन अराइवल का मतलब यहाँ पे हो गया वहाँ पहुँचने पर, ठीक है, वैसे भी इन अराइवल नहीं लगना चाहिए था और वहाँ पहुँचने पर ये एक एक्स्ट्रा वर्ड यहाँ पे जोड़ दिया गया है, इसकी ज़रूरत नहीं थी, यहाँ पे इतने से ही काम बन जा रहा है। He was taken to the hospital where he was pronounced dead, उसे अस्पताल ले जाया गया जहाँ पे उसे मृत घोषित कर दिया गया।
वहाँ पहुँचने पर क्या मतलब है, जबकि यहाँ बता ही दिया गया कि वहाँ पहुँचने पर ही तो उसे मृत घोषित किया गया ना, वहाँ यहाँ पे बोल दिया ना वेयर मतलब जहाँ पे उसे मृत घोषित कर दिया गया, तो इन अराइवल यहाँ पे एक एक्स्ट्रा वर्ड की तरह है, इसलिए ये रॉन्ग हो जाना चाहिए। तो चौथा वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा जो कि रॉन्ग है। अब यदि हम बात करें नौवें क्वेश्चन की, तो यहाँ पे लिखा गया है I refer to the year when the monsoon was failed. मैं रेफ़र किया उस साल को, या मैं रेफ़र कर रहा हूँ उस साल को जब मानसून क्या था, फेल्ड का मतलब यहाँ पे ख़राब हो जाएगा, ख़राब, तो वाज फेल्ड ख़राब रहा था नहीं, ख़राब था, कुछ ऐसा है। तो यहाँ पे वॉज ना यूज होकर के, कंटिन्यूस ना यूज होकर के यहाँ पे फेल्ड होगा, ठीक है, फेल्ड मतलब I refer to year when the monsoon failed, was यहाँ पे नहीं रहेगा, फेल्ड इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है वैसे ही दसवां, he that had most time has none to lose. He that had most time का मतलब कि वह ही मतलब वह जिसके पास that had most time ज़्यादा समय था, has none to lose, none to lose करने के लिए मतलब वह कुछ भी लूज करने के लिए जिसके पास अधिक समय था, ऐसा नहीं होगा यहाँ पे उसके, वह जिसके पास अधिक समय है, हैज़ नन टू लूज कुछ भी खोने के लिए, तो हैज़ मोस्ट टाइम हो जाएगा, ठीक है, हैज़, तो यहाँ पे हैड वाला नहीं होगा, हैड मच टाइम नहीं था, नहीं यहाँ पे है रहेगा, वह जिसके पास अधिक समय है नन टू लूज, ठीक है, कुछ भी खोने के लिए, हैज़ मोस्ट टाइम यहाँ पर होना चाहिए। देखिए ये मतलब एक क्या है, तगड़ा क्वेश्चन है थोड़ा सा, ठीक है। तो ऐसे ही आप देख सकते हो कि इसका लेवल क्या है, ये इंग्लिश का पार्ट रहा। ऐसे ही अगर हम हिंदी पे यदि आ जाएँ तो हिंदी में देखिए क्या क्या पूछा गया है आपसे। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है इलेवेंथ, वो ये है कि तमस उपन्यास के रचयिता हैं, ठीक है, तमस उपन्यास के रचयिता कौन है, तो भीष्म साहनी है, ठीक है। तो इनमें से आपको कुछ कुछ रचयिता भी पूछे जा रहे हैं। और फिर क्या है यहाँ पे, निम्नलिखित में शुद्ध शब्द है, बारहवां क्वेश्चन ये है, शुद्ध शब्द पहचानना है। शुद्ध शब्द आपको थोड़ा प्रैक्टिस करना होगा कई सारे, जिसमें से यहाँ पे लिखा गया है आशीर्वाद, आशीर्वाद, आशीर्वाद ऐसे करके। तो ये देखोगे आपने काफ़ी फेमस क्वेश्चन है और काफ़ी विवादों में भी रहा था कि कौन सा इसमें से सही होता है। तो आप देखे भी होगे कि आशीर्वाद जो है ना ये बिल्कुल शुद्ध शब्द है, और ये जो लिखा गया है ना आशीर्वाद, ये आप देखोगे कई जगह दुकानों वगैरह पे भी लिखा गया होता है, मोटर गाड़ी पे भी लिखा गया होता है, जो कि इनकरेक्ट है। आशीर्वाद नहीं होता है, आशीर्वाद ही होता है, ये इसका सही है। लोग समझते हैं कि ये वाला सही है और उसको लिखवा देते हैं, जबकि अगर ओवरऑल देखोगे तो चौथा वाला ऑप्शन ही सही है। अब यदि हम तेरहवें क्वेश्चन को अगले पार्ट में, अगले स्लाइड में है, सोलहवें तब तक देख लेते हैं। सोलहवां है नाक कान में कौन सा समास है। तो देखिए नाक कान को अगर हम पढ़ेंगे तो ये बीच में आ जाएगा और, नाक और कान इसको ऐसे पढ़ेंगे, और जिस भी वर्ड के बीच में ऐसे और आ जाता है वो द्वंद्व समास हो जाता है। तो द्वंद्व समास जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा चौथा वाला।
ऐसे ही सत्रहवां क्वेश्चन यह है कि प्रत्येक शब्द में उपसर्ग क्या है। देखिए उपसर्ग का क्या मतलब होता है? उपसर्ग का मतलब होता है किसी शब्द के पहले, ठीक है, पहले जुड़कर उसके अर्थ में यदि कोई बदलाव आ जाए, परिवर्तन आ जाए, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उपसर्ग बोलते हैं। तो यहाँ पे प्रत्येक है, पहले ये क्या रहा होगा, पहले ये एक रहा होगा, ठीक है। अब इसमें यदि हम क्या जोड़ दें, यहाँ पे यदि हम प्रति जोड़ दें, ठीक है, प्रति प्रति जोड़ दें तो ये क्या हो जाएगा, प्रत्येक हो जाएगा। तो देखिए ये चीज़ जोड़ने से इसके अर्थ में परिवर्तन हो गया, परिवर्तन हो गया, एक था अब प्रत्येक हो गया, मतलब सभी। तो यहाँ पे प्रति जो है उसका राइट आंसर हो जाना चाहिए, ये प्र, प्र जो है वो गलत है, प्रति, ठीक है, प्रति इसका क्या है, उपसर्ग है। ऐसे ही अब अगर हम अगले क्वेश्चन पे बढ़ जाएं, तेरहवां क्वेश्चन देखिए जो छूट गया था वो यह कि निम्नलिखित शब्दों में गुणवाचक विशेषण शब्द कौन है। तो गुणवाचक विशेषण शब्द कौन से होते हैं? ऐसे शब्द जिनकी जो मतलब क्या करते हो, किसी संज्ञा या फिर जो सर्वनाम होता है उसकी क्या बताते हो, विशेषता, ठीक है, सीधी बात, जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता या फिर उसके रंग रूप आकार को बताते हो, स्ट्रक्चर को बताते हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, गुणवाचक विशेषण। अब देखिए इनमें से ताज़ा, सब, बहुत, चार, तो ताज़ा जैसे पानी ताज़ा है या फिर आपका भोजन जो है वो एकदम ताज़ा है, तो उसकी क्या बता रहा है, विशेषता बता रहा है, इसलिए ये ताज़ा जो है वो गुणवाचक विशेषण शब्द हो जाएगा। ऐसे ही अगला क्वेश्चन है, निश्चल शब्द का संधि विच्छेद क्या है। तो निश्चल शब्द देखिए जो है ना, निश्चल ये एक विसर्ग संधि है, ठीक है, विसर्ग संधि है। तो विसर्ग संधि जो होता है उसमें आप देखोगे तो ये क्या बोलते हैं कि जो अंक अह होता है वो निह, मतलब हर चीज़ में अह लास्ट में वो, वो वाला सिंबल लग जाता है विसर्ग संधि में, तो निह धन चल इसका सही आंसर हो जाएगा। तो निश्चल शब्द का जो संधि विच्छेद होगा वो क्या होगा, निह धन चल, विसर्ग संधि में आता है। ये भी पूछ सकता है कि कौन सी संधि है ये। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि म किस प्रकार का वर्ण है। म पे एक हलंत है, ध्यान दीजिए। तो आप अपने मुंह से एक बार बोल के देखिए कि म बोलने पर क्या ये दांत और ओठ से बोला जा रहा है या फिर आपके नाक वगैरह से या फिर दांत से, किससे बोला जा रहा है। तो म जैसे ही आप बोलोगे तो आप देखोगे कि आपका होठ ऐसा यूज हो रहा है, केवल म म बोल के देखिए तो आपके केवल होठ आपस में चिपक रहे हैं, इसका मतलब हो जाएगा कि तीसरा वाला इसका सही आंसर हो जाएगा। ऐसे ही यदि हम बात करें अठारहवें क्वेश्चन की, तो यहाँ पे है पृथ्वीराज रासो के रचयिता हैं। पृथ्वीराज रासो के रचयिता कौन है? तो देखिए दो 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 क्वेश्चंस रचयिता पर ही पूछ दिए, तो आपको कुछ रचयिता को एक बार बस देख लेना है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है चंद बरदाई, ठीक है, चंद बरदाई इसके क्या है, पृथ्वीराज रासो के रचयिता हैं। अगला क्वेश्चन ये था हमारा कि नाइनटीन्थ ऐतिहासिक शब्द में सही प्रत्यय है। देखिए वहाँ पे हमसे पूछा गया था कि उपसर्ग क्या होगा, अब यहाँ पे पूछा गया है प्रत्यय। तो प्रत्यय भी ठीक उसका उल्टा होता है कि किसी शब्द के अंत में, ठीक है, अंत में जुड़ करके अगर उस शब्द का अर्थ परिवर्तित हो जाता है, बदल जाता है, तो उसको हम लोग प्रत्यय बोलते हैं। तो जैसे ऐतिहासिक है, इसको हम लोग संधि विच्छेद करेंगे तो ये आएगा इतिहास धन एक, ठीक है, इतिहास धन एक आएगा, और एक जो होगा इसका क्या हो जाएगा, प्रत्यय हो जाएगा, एक जो है, ठीक है। अब यदि हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें तो निम्नलिखित में से प्रेमचंद की रचना है, प्रेमचंद की रचना कौन सी है इसमें से, तो सेवा सदन है। आप देख सकते हो कि तीन तीन क्वेश्चन तो केवल रचना पर आधारित ही है, तो इसका मतलब इस बार भी आपसे पूछेगा तो एक दो क्वेश्चन तो कंफर्म है कि रचना पर रहने वाला है, तो आपको सारे के सारे रचना बस एक बार देख लेना जो इंपॉर्टेंट होते हैं। अब यहाँ पे आ, मैं बात करूँ, देखिए तमस वही वाला जो था पृथ्वीराज रासो का, त्याग पत्र हो गया, और मैला आंचल, तो त्याग पत्र जो है वो किसका है, वो जैनेन्द्र कुमार का है, ठीक है, जैनेन्द्र कुमार का, और मैला आंचल जो है वो फणीश्वरनाथ रेणु का रचना है। तो आप ये रचना सब आप एक बार याद कर लेना और आप देख सकते हो कि लेवल कैसा था। अब हम इसका अगला पार्ट अगले एपिसोड में देखते हैं, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।